हम जो पढ़ रहे थे वो कल हमने क्या पढ़ा था, ये H L A subtypes associated with diseases और नेचुरल किलर सेल्स पढ़े थे। आज हमारा जो वैसे टॉपिक है वो major functions of B and T cells है, लेकिन इसको हम आगे जाके करेंगे। क्यों आगे करेंगे? क्योंकि पहले इसका ये समझना बेहतर है, ये समझ आ जाएगा जो बी और T cells के फंक्शंस भी आपको क्लियर हो जाएंगे। तो ये समझने के लिए हम एक एक और बुक से पढ़ेंगे, इसको ज़रा यहाँ से पढ़ेंगे, यहाँ से ज़रा आपको ईजिली और आसानी से समझ आ जाएगा, ठीक है। तो इसमें सबसे पहले हम देखेंगे कि आपके जो T cells होते हैं जो thymus में होते हैं, हमने कहा था कि thymus जो है ना T cells को मैच्योर करते हैं। तो आज हमने देखा है, देखेंगे कि T cells को मैच्योर कैसे करते हैं, उसकी maturation बेसिकली कैसे होती है। तो आपके thymus के तीन पार्ट्स होते हैं। सबसे आउटर पार्ट होता है उसका सब कैप्सुलर जोन, सबसे आउटर क्या होता है, सब कैप्सुलर जोन होता है। फिर सब कैप्सुलर जोन के अंदर कॉर्टेक्स होता है, फिर कॉर्टेक्स के अंदर क्या होता है, मेडुला होता है। ऐसे ही मतलब जैसे हमने पढ़ा तो ऐसे समझ ले कि ये बैर वाला क्या हो गया हमारा, सब कैप्सुलर जोन हो गया, फिर उसके अंदर क्या हो गया कॉर्टेक्स, और अंदर वाला क्या हो गया मेडुला हो गया। तो यहाँ पर वो तीन वो पार्ट्स बनाएगा, ठीक है। ये सब कैप्सुलर जोन उसने जाहिर किया हुआ, फिर कॉर्टेक्स, फिर अगली स्लाइड में वो नीचे यहाँ पर ये क्या बना रहा है, मेडुला बना रहा है। ये इसके तीन पार्ट्स हैं, इनको हम पढ़ेंगे कि वहां पर ये प्रोसेसिंग सारी किस तरह होती है और ये सारा फंक्शन किस तरह होता है, T cells कैसे मैच्योर होते हैं आपके thymus के अंदर। तो सबसे पहले प्रोसेस कहाँ पे होता है, आपके सब कैप्सुलर जोन में होता है, जो कि सबसे आउटर आउटर जो उसका पार्ट होता है, सबसे पहले सब कैप्सुलर में जो कुछ भी होता है वहां पे होता है। यहाँ पर आपके जो T cells होते हैं ये double negative होते हैं। क्या होते हैं, double negative. ये अभी गरीब से है, ठीक है, इनके पास कुछ भी नहीं है, गरीब है, बिल्कुल नेगेटिव है। नेगेटिव का क्या मतलब है, हमने पढ़ा था कि T cells दो तरह के होते हैं। उस, दो लेक्चर पहले मेरे ख्याल में हम लोग ने देखा था सी डी फोर और सी डी एट होते हैं। तो हमने वहां पर देखा था जब इंटरेक्शन हो रहा था तो कुछ उनके पास क्या था, सी डी फोर भी था, सी डी एट भी था, सी डी थ्री भी था, और टी सी आर भी हमने बनाए थे। याद है आपको टी सी आर भी बनाए थे जब वो M H C class one and two जो है ना उसको वो इंटरेक्ट कर रही थी। तो ये हमने चार चीजें वहां पर पढ़ी थी। इन चार चीजों को देख ले, इन चार चीजों की बेस पर हम इनको double negative, single negative, double positive, single positive कहते जाएंगे। अब ये क्या होते हैं, सब कैप्सुलर जोन में आपके जितने भी T cells आते हैं ये इमेच्योर होते हैं, बिल्कुल भी मैच्योर नहीं होते, गरीब से होते हैं, double negative होते हैं। double negative का क्या मतलब है कि आपके जो टीसी, इनके ऊपर टीसीआर नेगेटिव होता है, मतलब टीसीआर नहीं होता, इनके पास कोई पैसा नहीं होता। इनके पास सी डी थ्री भी नहीं होता, सी डी फोर भी नहीं होता, सी डी एट भी नहीं होता। मतलब चारों जो प्रोटीन की ये टाइप्स हैं, C D four, C D eight, C D three, T C R, इनके पास कुछ भी नहीं होता। मतलब ये गरीब है, अभी इनके पास एक रुपया भी नहीं है, बिल्कुल गरीब टाइप है, तो ये double negative है। इनको double negative क्यों कहते हैं? क्योंकि कितने T cells की टाइप कितनी है, दो, सी डी फोर या फिर सी डी एट। तो इसके पास दोनों नहीं है, ना तो सी डी फोर भी नहीं है और सी डी एट भी नहीं है, इसलिए इसको क्या कहते हैं, double negative कहते हैं। अगर इनमें से एक इनके पास होता तो वो क्या होता फिर, सिंगल पॉजिटिव होता, यानी एक उसके पास है और एक नहीं है। तो इस बेचारे के पास तो कुछ भी नहीं है, ना तो सी डी फोर है ना ही सी डी एट है, तो ये क्या है? double negative है। अब इसके बाद ये तो प्रोसेस कहाँ पे था? सब कैप्सुलर जोन में था, यहाँ पर इमेच्योर सा था, गरीब सा था, लेकिन वो जैसे ही इंटर हुआ आपके कॉर्टेक्स जोन में, तो कॉर्टेक्स जोन में ये double positive हो जाता है। क्या हो जाता है? Double positive. Double positive का क्या मतलब है कि इसके पास सी डी फोर भी आ गया है और सी डी एट भी इसके पास आ गया है, और इसके पास सी डी थ्री भी बन चुका है, और ये जो इसके beta T C R, alpha beta T C R जो इसके रिसेप्टर्स होते हैं वो भी बन चुके हैं। अब इसके पास सब कुछ है, ये अमीर हो गया है। क्या हो गया है? अब इसके पास सब कुछ है, पैसा है पड़ा है इसके पास, इसके पास हर चीज है, तो ये क्या हो गया? double positive हो गया। इसके पास सी डी फोर भी है और सी डी एट भी है, लेकिन हमें हमेशा सेल क्या चाहिए होता है? सिंगल पॉजिटिव चाहिए होता है कि या तो सेल क्या होगा, सी डी फोर होगा या फिर क्या होगा, सी डी एट होगा। ये तो नहीं हो सकता कि एक ही सेल जो है ना वो सी डी फोर भी हो और सी डी एट भी हो, ऐसा पॉसिबल है? नहीं है ऐसा पॉसिबल। उस सेल को या तो सी डी फोर होना चाहिए या फिर सी डी एट होना चाहिए, लेकिन ये यहाँ पर double positive हो गया, अमीर हो गया। अब ये अमीर तो हो गया है, लेकिन यहाँ पर इसको एक प्रॉब्लम से गुजरना पड़ता है। अब इसको जो इसके रिश्तेदार हैं इसको चेक करते हैं ये अमीर हो गया, अमीर होकर हमें भूल तो नहीं गया ये, तो उसका सोल्यूशन क्या है? उसका सोल्यूशन ये है कि आपके जो कॉर्टेक्स में एपिथेलियल सेल्स पड़े होते हैं, क्या पड़े होते हैं? एपिथेलियल, ये इसके रिलेटिव्स हैं, इसके रिश्तेदार हैं। वो कहते हैं कि हमें भूल तो नहीं गया, अमीर तो हो गया है। तो वो कहते हैं क्या करना है? वो कहते हैं यहाँ पर आपने Positive selection करनी है। क्या करनी है? Positive selection. इस Positive selection का मतलब क्या है वो आपको अभी समझ आ जाएगा, अभी भूल जाए Positive selection को। अब एपिथेलियल सेल जो है ना, यहाँ पर ये सेल है, एपिथेलियल सेल दोनों क्लासेस शो कराएगा, एमएचसी क्लास वन भी शो कराएगा और एमएचसी क्लास टू भी अपनी सरफेस के ऊपर। जो एपिथेलियल सेल आपके कॉर्टेक्स में पड़ा हुआ था ये दोनों शो कराएगा, एमएचसी क्लास वन भी शो कराएगा, एमएचसी क्लास टू भी शो कराएगा। मतलब ये अब अमीर हो चुका है, अब रिश्तेदारों ने कहा है कि जरा इसका इम्तिहान लेके ये हमें भूल तो नहीं गया। वो कहता है चलें जी इसको ये दिखाओ, इसको अपनी रिश्तेदारी दिखाओ, इमोशंस दिखाओ। वो कहते हैं कि हाँ जी मैं इसको पहचानता हूँ, ये जो है ना आपके जितने भी double positive C D four थे या सी डी एट थे वो इनको पहचान लेते हैं, एमएचसी वन को भी पहचान लेते हैं, एमएचसी टू को भी पहचान लेते हैं। अगर वो इनके साथ इंटरेक्ट कर जाते हैं, इंटरेक्ट कर जाते हैं, आपस में रिलेशन बना लेते हैं, तो फिर तो ये रहेगा जिंदा, मतलब ये रिश्तेदारों को नहीं भूला, अभी तक इसको रिश्तेदार याद है, इसको रिश्तेदार उसने दिखाए, वो कहता है हाँ जी ये मुझे याद है, तो ये रहेगा जिंदा। और जिंदा रहेगा मतलब इसने इंटरेक्ट किया है ना, इसने इंटरेक्ट किया है, तो ये हो जाएगा सिलेक्ट। क्या हो जाएगा? सिलेक्ट, कि हाँ जी ये अमीर हो चुका है, इसको अमीर ही रहने दो, ठीक है, इसको सिलेक्ट करो, ये गरीबों को नहीं भूला, रिश्तेदारों को ये नहीं भूला, तो इसने इंटरेक्ट कर दिया है तो ये सिलेक्ट हो जाएगा, इसलिए इसे क्या कहते हैं? Positive selection कहते हैं।
क्योंकि इसने इंटरेक्ट किया है तो इसलिए ये क्या हो जाएगा, सिलेक्ट हो जाएगा, तो इसलिए इसे क्या कहते हैं, Positive selection कहते हैं। अगर ये इसको इंटरेक्ट नहीं करता, इसको नहीं पहचानता, एमएचसी क्लास वन को भी नहीं पहचानता, एमएचसी क्लास टू को भी नहीं पहचानता, तो फिर ये आगे नहीं जाएगा, बल्कि इसकी क्या हो जाएगी, apoptosis हो जाएगी। क्या हो जाएगी कि इसको मार दो, ये अमीर तो हो गया था लेकिन ये अपनों को भूल गया है, इसको मार दो, इसको खत्म कर दो, वो इसको क्या कर देंगे, मार देंगे, इसकी क्या हो जाएगी, apoptosis हो जाएगी। ये चीज समझ आ गया कि Positive selection क्या होती है, कि पहले क्या था आपके सब कैप्सुलर जोन में, ये क्या था, डबल नेगेटिव था, इसके पास कुछ भी नहीं था। जैसे आपके ये कॉर्टेक्स में आया तो ये क्या हो गया, अब double positive हो गया, इसके पास सी डी फोर भी आ गया और सी डी एट भी आ गया। अब ये हो चुका है अमीर। अब इसको इसके रिश्तेदार चेक करेंगे कि हमें भूल तो नहीं गया, तो आपके जो एपिथेलियल सेल्स है ये दोनों क्लासेस शो करेंगे अपने ऊपर, एमएचसी वन को भी शो करेंगे, एमएचसी टू को भी शो करेंगे। अगर इन C D four C D eight जो सेल बना हुआ है जिसके पास दोनों है, अगर वो इनमें से किसी एक को पहचान लेता है, ठीक है, तो वो तो हो गया पॉजिटिव सिलेक्ट जी, ठीक है जी, ये गरीबों को पहचानता है, इसको जिंदा रहने दो और इसको पॉजिटिव सिलेक्ट होने दो, इसको सिलेक्ट कर लो कि ठीक है तो पास है। अगर ये इनमें से किसी को भी नहीं पहचानता, ना एमएचसी वन को पहचानता है ना ही एमएचसी टू को पहचानता है, तो उसको चलो जी ये हमें भूल गया है, इसको जरा किल कर दो, तो वो उसकी apoptosis हो जाती है, उसकी क्या हो जाती है, डेथ हो जाती है। तो क्योंकि वो इंटरेक्ट करेगा तो सिलेक्ट होगा, इंटरेक्ट नहीं करेगा तो सिलेक्ट नहीं होगा, तो इसे कहते हैं Positive selection. क्या कहते हैं, Positive selection. यहां तक समझ आ गया है?
एक क्वेश्चन, ये एपिथेलियल सेल किस जगह पे पड़े हुए हैं?
ये एपिथेलियल सेल्स आपका जो कॉर्टेक्स है ना, ये आपका उस कॉर्टेक्स के अंदर पड़े हुए हैं, आपका जो कॉर्टेक्स है ना आपके thymus का, उसके अंदर एपिथेलियल सेल्स पड़े हुए हैं। ये एपिथेलियल सेल्स एमएचसी क्लास वन और एमएचसी क्लास टू शो करें। समझ आ गया है? किसी का कोई क्वेश्चन हो? अब जिन बच्चों ने पहले लेक्चर्स नहीं लिए तो उनको बहुत टफ लग रहा होगा ये। समझ आ गया? अगर कहें तो मैं दोबारा रिपीट कर दूं इसको। आ गया समझ? अब यहां पर एक और चीज है, अब यहां पर और चीज क्या है कि देखिए इसने एमएचसी वन भी शो कराई थी और एमएचसी टू भी, सॉरी एमएचसी वन भी शो कराई, एमएचसी टू भी शो कराई। अब ये सेल पड़ा हुआ है, अगर ये एमएचसी क्लास वन को रिकॉग्नाइज कर लेता है, उसके साथ इंटरेक्शन कर लेता है, तो ये क्या बन जाएगा, एमएचसी क्लास वन वाला कौन सा होता था, सी डी एट, ये क्या बन जाएगा, सी डी एट बन जाएगा। और अगर ये आपके एमएचसी क्लास टू को सही तरह से इंटरेक्ट कर लेता है तो ये क्या बन जाएगा, सी डी फोर बन जाएगा। क्या बन जाएगा, सी डी फोर। तो इस तरह इसका ये सिस्टम होता है, ठीक है। पहले तो डबल उसकी double positive हो गया, अब इसको एमएचसी क्लास वन और टू शो कराई जाएगी। ये जिस क्लास को चूज कर लेगा, जिसके साथ बेटर इंटरेक्ट करेगा, ये उस तरह का बन जाएगा। अगर एमएचसी क्लास वन को बेटर तौर पर पकड़ता है तो क्या बन जाएगा, सी डी एट, और अगर एमएचसी क्लास टू को पकड़ता है तो क्या बन जाएगा, सी डी फोर। और अगर इनमें से किसी को भी नहीं पकड़ता तो फिर apoptosis, ये पहचान ही नहीं रहा है, अमीर हो गया तो इसको नखरे आ गया, तो जरा इसकी तबीयत ठीक करो। समझ आ गया? पक्की बात है? मैं आगे बढ़ूं? चलें आगे देखते हैं।
आगे क्या होता है, आगे आप ये हो, ये positive selection by cortical epithelial cells की तरफ से हो गई, ये हम ये यहां पर पहुंच चुके हैं, ठीक है। अब आगे देखें, आगे यहां पर जब वो मेडुला में पहुंचा तो मेडुला में जाने के बाद ये सिंगल पॉजिटिव है, ये भी सिंगल पॉजिटिव, ये भी सिंगल पॉजिटिव। सिंगल पॉजिटिव क्यों हुआ है भला? या सी डी फोर होगा या फिर सी डी, क्योंकि थोड़ी देर पहले उसने अगर एमएचसी क्लास वन को पहचान लिया तो वो क्या हो जाएगा, सी डी एट, तो वो सिंगल पॉजिटिव हो गया। अगर उसने एमएचसी क्लास टू को पहचान लिया तो वो क्या हो जाएगा, सी डी फोर, तो वो क्या हो गया, सिंगल पॉजिटिव। सिंगल पॉजिटिव का मतलब क्या है कि उसके पास सी डी, आपको पता है ना हमने एमएचसी क्लास जब पढ़ी थी उसमें देखा था एमएचसी क्लास सी डी फोर पढ़ा था, तो उसके पास भी सी डी थ्री था, टीसीआर था, और सी डी एट के पास भी सी डी थ्री था और टीसीआर था। तो वही बात है कि अगर आपका ये देखें इसके पास टीसीआर भी है, सी डी थ्री भी है, सी डी फोर भी है, लेकिन सी डी एट नहीं है, तो ये कौन सा सेल होगा, कौन सा पॉजिटिव है? सी डी फोर पॉजिटिव है, तो ये कौन सा होगा, C D four positive cell होगा। कौन सा होगा, सी डी फोर पॉजिटिव। और ये वाला इसके पास टीसीआर है, सी डी थ्री है, सी डी एट है, लेकिन सी डी फोर, तो ये कौन सा सिंगल पॉजिटिव होगा, C D eight positive cell होगा। कौन सा होगा, सी डी एट। मतलब ये कौन सी क्लास को रिकॉग्नाइज कर रहा है, एमएचसी क्लास वन को, और ये कौन सी क्लास को बेटर रिकॉग्नाइज करता है, एमएचसी क्लास टू को बेटर रिकॉग्नाइज करता है। समझ आ गया है? ये वाला प्रोसेस अब कहां हो रहा है, मेडुला में हो रहा है, ठीक है, thymus के मेडुला में हो रहा है। अब यहां पर उसको एक और इम्तिहान से गुजरना पड़ता है, और इम्तिहान क्या है, यहाँ पे अब उसको Negative selection होती है। क्या होती है, वहां पे Positive selection थी, यहाँ पे क्या होती है, इसकी Negative selection होती है। अब Negative selection किस तरह की होती है, वो कहता है कि आप जरा एक और इम्तिहान से गुजरो, वो कहता है क्या इम्तिहान है। अब यहां पर आपके डेंड्राइटिक सेल्स यानी एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स पड़े होते हैं। क्या पड़े होते हैं, एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स, या फिर वही अब एपिथेलियल सेल्स, लेकिन ये वाले एपिथेलियल सेल्स मेडुला में पड़े हुए हैं, ठीक है। यहाँ आपके मेडुला में दो सेल्स पड़े होते हैं, डेंड्राइटिक सेल्स। आपको याद होगा कि मैंने डेंड्राइटिक सेल्स में कहा था कि डेंड्राइटिक सेल्स और कुछ भी नहीं होते, मैक्रोफेजेस होते हैं, लेकिन एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स मैक्रोफेज होते हैं, ठीक है। तो आपके ये क्या होते हैं, dendritic cells antigen presenting cells होते हैं, और क्या पड़े होते हैं, एपिथेलियल सेल्स पड़े होते हैं। ये दो सेल्स पड़े होते हैं। अब ये दो सेल्स क्या करवाते हैं, Negative selection कराते हैं। मेरी स्पीड तेज तो नहीं है, थोड़ी स्पीड तेज है, मैं स्लो कर लेता हूं। अब इसमें दो किस्म के सेल्स पड़े होते हैं, आपके डेंड्राइटिक सेल्स यानी कि एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स पड़े होते हैं, पहली चीज। दूसरी चीज एपिथेलियल सेल्स पड़े हुए होते हैं। अब ये दोनों सेल्स क्या करते हैं, आपकी जो बॉडी की अपनी एंटीजेंस है, बॉडी की अपनी एंटीजेंस, लेट्स सपोज दैट कि वो लिवर की एंटीजन है, बॉडी के अपने सेल्स हैं, लिवर के सेल्स हैं, हार्ट के सेल्स हैं, आपके किडनी के सेल हैं, किसी भी बॉडी के ऑर्गन के सेल हैं, उस सेल को, उन प्रोटीन्स को वो शो कराएगा, उन एंटीजेंस को शो कराएगा। किन को शो कराएगा, दोनों को शो कराएगा, सी डी फोर को भी शो कराएगा और सी डी एट को भी शो कराएगा, दोनों को शो कराएगा। कौन शो कराएगा, आपका एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स और एपिथेलियल सेल्स। क्या शो कराएगा? आपकी बॉडी की ओन एंटीजन शो कराएगा, ठीक है। अब ओन एंटीजन दोनों को शो कराई, सी डी फोर को भी शो कराई और सी डी एट को भी शो कराई। अब इसने इसको शो करा दी। अब अगर सी डी फोर बॉडी की अपनी एंटीजन के खिलाफ एक्शन लेता है और इसको मार देता है, ये तो ठीक ना हुआ ना, ये तो अपनी बॉडी के खिलाफ ही एक्शन दिखा रहा है, अपनी एंटीजन के खिलाफ ही एक्शन दिखा रहा है, ये तो ऑटो इम्यून हो रहा है। ऑटो इम्यून पड़ा हुआ है ना कि अपनी बॉडी के खिलाफ ही एक्शन दिखाना, तो ये वाला T cells तो अपनी बॉडी के खिलाफ ही एक्शन दिखा रहे हैं, तो वो इनको क्या कर देगा? मार देगा। इनकी क्या करा देगा? Apoptosis करा देगा। इसकी क्या करा देगा? तो मतलब जो अपनी एंटीजन के खिलाफ शो करेगा एक्शन, उसकी क्या हो जाएगी? किलिंग हो जाएगी। और जो अपनी एंटीजन के खिलाफ एक्शन शो नहीं करेगा बल्कि इसको हार्मलेस लेगा कि ये नुकसानदेह नहीं है, उसको नहीं मारेगा, तो वो क्या हो जाएगा? सिलेक्ट हो जाएगा। अब जो नहीं मार रहा वो सिलेक्ट हो रहा है, इसीलिए इसे क्या कहते हैं? Negative selection कहते हैं। पहले वाली थी Positive selection कि जो पहचान रहा था वो सिलेक्ट हो रहा था, अब जो नहीं पहचान रहा वो सिलेक्ट हो रहा है। जो इसको नुकसान दे रहा था पहचान के वो apoptosis में जा रहा है, जो इसको नहीं पहचान रहा, अब इसको कुछ भी नहीं कह रहा, वो सिलेक्ट हो रहा है। ये इसी तरह सी डी एट भी अगर पहचान लेगा तो उसकी apoptosis हो जाएगी, और अगर सी डी एट नहीं पहचानेगा तो उसकी क्या हो जाएगी? सिलेक्शन। समझ आ गया ये कंसेप्ट? या मैं इसको दोबारा रिपीट करूं? एक बार रिपीट कर दूं मैं इसको? चलो मैं एक बार रिपीट कर देता हूं। वो क्या कहता है कि जब आपका ये मेडोला में पहुंच चुके हैं दोनों सेल्स, तो ये सिंगल पॉजिटिव हो जाएंगे, या तो सी डी फोर हो जाएंगे या फिर सी डी एट हो जाएंगे। अब वो कहता है ये गुजरेंगे Negative selection से। Negative selection क्या होती है कि आपके मेडोला के अंदर antigen presenting cells, dendritic cells पड़े होते हैं और एपिथेलियल सेल्स पड़े होते हैं। अब एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स का काम क्या है? किसी चीज को प्रेजेंट करना, यानी एंटीजन को प्रेजेंट करते थे ना T cells को, याद करें वो डायग्राम जो मैंने बनाई थी, जो मैंने ये वाली डायग्राम बनाई थी कि यहाँ पे मैक्रोफेज थे, ये T cells थे, ये इनको रिप्रेजेंट कर रहे थे, फिर ये बी सेल्स के पास, याद है वो वाली डायग्राम? तो ये आपके जो ये मैक्रोफेजेस है, ये एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स हैं, ये इसको प्रेजेंट करेंगे। किसको प्रेजेंट करेंगे? सी डी फोर T cells है ना, सी डी एट T cells है, इनको प्रेजेंट करेंगे। अगर ये इसको लेते हैं, इस एंटीजन को कहते हैं कि ये हमारे दुश्मन है और इसको मारना शुरू कर देते हैं अपनी ही एंटीजन को, तो ये मारना शुरू कर दें तो ये apoptosis हो जाएगी। और अगर वो इसको नहीं मारते, नहीं मारते तो Negative selection हो जाएगी, तो मतलब कि सिलेक्ट हो जाएंगे और आगे जिंदा रहेंगे। समझ आ गई ये चीज? समझ आ गई है? पक्की बात है? नहीं समझ आई तो मैं किसी और तरीके से समझा देता हूं। आ गई है समझ? रिस्पॉन्स तो करें, मतलब नहीं समझ आई? आ गई है। चले यहां पे देखें, ये आखिर में सेल बन चुके हैं, ये सेल बन चुके हैं, ये देखें ये helper T cell बना है कौन सा, अब आप खुद बताएंगे कौन सा सेल बना है। इसके पास टीसीआर भी है, सी डी थ्री भी है, सी डी फोर है, लेकिन सी डी एट नहीं है, तो ये कौन सा सेल बनेगा?
सी डी फोर। और सी डी फोर को हमेशा helper T cell कहते होते हैं। सी डी फोर को क्या कहते होते हैं? Helper T cell. इस इधर आ जाए, टी सी आर भी है, सी डी थ्री भी है, सी डी फोर नहीं है लेकिन सी डी एट है, जिसको ये सी डी एट हो जाएगा, सी डी एट पॉजिटिव। तो इस सी डी एट को हमेशा कौन सा सेल बोलते होते हैं? Cytotoxic T cell. ये दो चीजें याद कर लें, सी डी फोर को क्या बोलते हैं? हेल्पर सेल्स, और सी डी एट को क्या बोलते हैं? साइटोटॉक्सिक सेल्स बोलते हैं। समझ आ गया है? मैं इसको एक बार रिपीट कर दूं फिर से, बल्कि रिपीट करने से पहले एक और चीज बता देता हूं। अब यहां पर हमने कहा कि आपके ये डेंड्राइटिक सेल्स और एपिथेलियल सेल्स एंटीजन प्रेजेंट करते हैं, करते हैं ना एंटीजन प्रेजेंट, अपनी बॉडी की ओन एंटीजन सी डी फोर को प्रेजेंट करते हैं और सी डी एट को प्रेजेंट करते हैं। ये जो एंटीजन बनती है इसको बनाने के पीछे एक जीन का हाथ होता है, उस जीन का नाम होता है AIRE gene, A I R E gene. ये किस को शो करता है? ए से, ए आई से ऑटो इम्यून, आर ई से बल्कि ई होता है, आर ई से regulatory gene, auto immune regulatory gene होता है ये। ये जीन जो है ना इस एंटीजन के बनने में रोल किरदार अदा करता है। समझ आई मेरी बात कि कोई भी चीज, कोई भी प्रोटीन बनती है उसको कौन बनाता होता है? कोई ना कोई जीन बनाता होता है ना। तो इसको जो रेस्पॉन्सिबल जीन होता है वो AIRE gene होता है, ऑटो इम्यून रेगुलेटरी जीन। और ये जीन कौन सी एंटीजन बनाता है? ये वाली एंटीजन जो हमारी बॉडी की ओन एंटीजन जो इन डेंड्राइटिक सेल्स और एपिथेलियल सेल्स ने शो कराई थी, किसको शो कराई थी? सी डी फोर और सी डी एट को। ये वो वाली एंटीजन बनाने में इस वाले जीन का किरदार किरदार होता है। मैं रिपीट कर दूं अब, चले। जब T cells, समझ आ गया है? रिपीट करने की जरूरत है नहीं है जरूरत, पक्की बात है। चले अब हम अपनी बुक की तरफ जाते हैं। चले जी, आज का हमारा टॉपिक ये वाला टॉपिक था, differentiation of T cells. Precursor T cells होते हैं आपके, कहां पे आगे प्रीकर्सर T cells आपके? ये आपके thymus में है, ये आपका सारा thymus दिखा रहा है, ठीक है। ये आपका thymus है, ये आपके लिम्फ नोड में सारा प्रोसेस हो रहा है, क्योंकि लिम्फ नोड सेकेंडरी ऑर्गन होता है ना, और सेकेंडरी ऑर्गन में चीजें जाके लोकलाइज होती है, वहां पे प्रोलिफरेट होती है और वहां पे अपना फंक्शन करती है। ये bone marrow में बना, bone marrow में बनता है ना टी सेल, और thymus में जाके क्या होगा? मैच्योर होगा, और लिम्फ नोड में जाके स्टोर होगा और अपना फंक्शन करेगा। अब bone marrow में बना, bone marrow में बनने के बाद ये thymus में आ गया, thymus में इसकी क्या होनी है? Maturation होनी है, जो हमने अभी पढ़ी है। वो कैसे होती है? इसने सिंपल सा बता दिया कि कॉर्टेक्स में क्या होती है? Positive selection, medulla में क्या होती है? Negative selection. तो इस तरह ये आपके दो सेल्स बन जाते हैं, ये देख लें, C D eight cytotoxic T cells और C D four helper T cells बन जाते हैं। समझ आ गया है? तो यहाँ पर ये देखें बता रहा है कि जो ये जो रेड वाली है ये सी डी एट को जाहिर करेगी, ये सी डी फोर को, और ये टी सेल को जाहिर करेगी कि टी सेल इसके ऊपर लगे हुए हैं, ठीक है। समझ आ गया है?
अब यहां पर उसने ये ये बन गया आपका C D eight cytotoxic T cell बन गया और ये आपका बन गया C D four helper T cell. अब सी डी एट बन गया, इसको यहीं पर रोक दे। सी डी एट बन गया, इसको यहीं पर रोक दे। दूसरा आपका क्या बना है, इसको हम आगे पढ़ते हैं, फिर इसका फंक्शन पढ़ते हैं आगे कि सी डी एट का फंक्शन क्या होता है, ये आगे कैसे जाता है, कैसे फंक्शन करता है, कैसे एक्टिवेट होता है। अभी helper cell T T helper cell पे आ जाए, कहां पे आना है, टी हेल्पर सेल पे, जो कि सी डी फोर है। वैसे तो इसकी आगे बहुत सी टाइप्स होती हैं C D four helper cell की, लेकिन जो चार मोस्ट है वो हम यहां पर पढ़ेंगे। ये आगे मजीद चार इंपॉर्टेंट टाइप्स में तब्दील हो जाता है। वो कौन सी है? T helper cell one, T helper cell two, T helper cell seventeen और टी रेगुलेटरी सेल्स होते हैं। टी रेगुलेटरी सेल्स, इसकी ये फोर टाइप्स होती है। अब ये एक ही सी डी फोर सेल चार में कैसे जाता है? कोई ना कोई तो सिग्नल होगा जो उसको बोलेगा कि तुम टी हेल्पर सेल वन बन जाओ, तुम टी हेल्पर सेल टू बन जाओ, तुम टी हेल्पर सेल सेवनटीन बन जाओ, तुम टी हेल्पर सेल रेगुलेटरी बन जाओ। तो कोई ना कोई फंक्शन होता होगा, उसके पीछे फंक्शन क्या है उसको हम जरा डिटेल में पढ़ते हैं कि आपको, बल्कि डिटेल में अभी नहीं पढ़ते, बल्कि आप समझा देता हूं, आपको समझ आ जाएगा। देखें जरा इसको, सिंपल से है, आसान से है। हमने कहा था, कल हमने पढ़ा था कि ये आपका मैक्रोफेज है, ये आपका एमएचसी क्लास टू जो है ना ज़ाहिर हो रही है, लेट्स सपोज टू ज़ाहिर हो रही है, तो इधर कौन सा सेल होगा फिर? सी डी फोर होगा। सी डी फोर में पहले क्या हो रहा था कि एमएचसी क्लास वन आपके टीसीआर के साथ इंटरेक्ट हो रही थी, हो रही थी ना, और फिर ये क्या भेज रहा था, सी डी फोर भेज रहा था, ये चेक करने के लिए कि उसने उसको प्रोसेस भी किया है कि नहीं प्रोसेस किया। याद है कि उसने जो एंटीजन वो प्रेजेंट कर रहा है उसको उसने तोड़ा फोड़ा भी है कि नहीं तोड़ा फोड़ा। अब ये पहला सिग्नल था। एक दूसरा सिग्नल था, याद करें मैंने कहा था दूसरा सिग्नल जो है ना, जो सेकंड सिग्नल यहां से मैक्रोफेज देता है, अगर सेकंड सिग्नल हो इंटरल्यूकिन ट्वेल्व, इंटरल्यूकिन ट्वेल्व, तो फिर आपका सी डी फोर सेल क्या बन जाएगा, टी हेल्पर सेल वन बन जाएगा। क्या बन जाएगा? तो ये क्या बन जाएगा, टी हेल्पर सेल वन बन जाएगा। यानी अगर आपका सेकंड सिग्नल क्या होगा, इंटरल्यूकिन ट्वेल्व, सेकंड सिग्नल क्या होगा, इंटरल्यूकिन ट्वेल्व, तो आपका सी डी फोर क्या बन जाएगा, टी हेल्पर सेल वन बन जाएगा। इसी तरह एक और भी होता है इंटरफेरॉन गैमा। क्या? इंटरफेरॉन गैमा। अगर आपका सेकंड सिग्नल इन दोनों में से एक हो, सेकंड सिग्नल या तो इंटरल्यूकिन ट्वेल्व हो या फिर इंटरफेरॉन गैमा हो, तो आपका कौन सा सेल बनेगा, टी हेल्पर सेल
फोर।
वन। अभी तो मैंने बताया है कि अगर इंटरल्यूकिन ट्वेल्व, इंटरल्यूकिन ट्वेल्व या इंटरफेरॉन गैमा, गैमा, गामा पहलवान सुना है पाकिस्तान का गामा पहलवान नंबर वन था, तो गामा यानी इंटरफेरॉन गामा अगर रिलीज होगा तो टी हेल्पर सेल वन यानी नंबर वन, तो गामा पहलवान नंबर वन था, तो इंटरफेरॉन गामा यानी गैमा और अगर इंटरल्यूकिन ट्वेल्व ये सेकंड सिग्नल हो तो आपका C D four T helper cell कौन सा सेल बन जाएगा, टी हेल्पर सेल वन बन जाएगा। समझ आ गया है?
अगर यही सेकंड सिग्नल, अगर यही सेकंड सिग्नल इंटर, कल हमने पढ़ा था, याद करें जरा, अगर यही सेकंड सिग्नल यहां से बी सेवन हो और यहां से क्या था, सी डी ट्वेंटी एट था, अगर यही सेकंड सिग्नल बी सेवन हो फिर कौन सा सेल बनेगा? टी हेल्पर सेल टू बनेगा। भूल गए हैं, कल परसों हमने पढ़ा था परसों कि अगर सेकंड सिग्नल बी सेवन हो, सेकंड सिग्नल बी सेवन हो तो आपका ये सी डी फोर क्या बन जाएगा? हेल्पर सेल टू बन जाएगा। अब इसको याद करने का तरीका क्या है, ये सिर्फ बी सेवन नहीं, C D C D twenty eight को भले याद ना करें, इसको भूल जाए। अगर बी सेवन हो, अगर इंटरल्यूकिन टू हो, अगर इंटरल्यूकिन फोर हो, ये सेकंड सिग्नल हो, सेकंड सिग्नल इंटरल्यूकिन टू हो, इंटरल्यूकिन फोर हो या फिर बी सेवन हो, तो आपका कौन सा सी डी फोर कौन सा सेल बन जाएगा? टी हेल्पर सेल टू बन जाएगा। अब इसको याद करने का तरीका क्या है, आप कहेंगे भूल जाएगा, तो मैं आपको कहता हूं, हम कहते हैं ना किसी शॉप के बाहर लिखा होता है कि ये शॉप ट्वेंटी फोर बाई सेवन खुली रहेगी, लिखा होता है ना, तो इसको भी ऐसे याद करेंगे twenty four by seven, twenty four interleukin two, interleukin four और बी सेवन। तो इसको आप ट्वेंटी फोर बाई सेवन से याद कर सकते हैं। अगर ट्वेंटी फोर बाई सेवन जो है ना, ट्वेंटी फोर बाई सेवन जो है ना, ये टी हेल्पर सेल टू वाली जो शॉप है ना वो खुली रहती है ट्वेंटी फोर बाई सेवन, ठीक है। तो इसको आपने उस तरह याद कर लेना, समझ आ गया है। इसके बाद आपके कौन से हैं, T helper cell seventeen. T helper cell seventeen में क्या होते हैं, अगर आपका सेकंड सिग्नल यहीं पर ये सेकंड सिग्नल हो इंटरल्यूकिन वन, इंटरल्यूकिन सिक्स और ट्रांसफॉर्मिंग ग्रोथ फैक्टर बीटा, बहुत टफ सा है ना, कंफ्यूजिंग सा है, तो इसको आप इस तरह फार्मूला बना के याद रखेंगे तो याद रहेगा। जैसा कि इंटरफेरॉन गामा यानी आपका गामा पहलवान नंबर वन था तो टी हेल्पर सेल वन बनेगा, उसके साथ इंटरल्यूकिन ट्वेल्व है, ठीक है। और अगर ट्वेंटी फोर बाई सेवन होगा तो वो टी हेल्पर सेल टू वाली शॉप ओपन रहेगी। अब यहाँ पर कौ, कौन सा हमने देखना है, सेवनटीन। सेवनटीन मतलब यहाँ पे सेवनटीन आना चाहिए था ना, लेकिन यहाँ पे क्या आ रहा है, सोलह आ रहा है, देख रहे हैं यहाँ पे क्या आ रहा है, सोलह आ रहा है। टी हेल्पर सेल सेवनटीन है ना, तो यहाँ पे सेवनटीन बनना चाहिए, लेकिन क्या बन रहा है, सोलह बन रहा है। तो आप इसको इस तरह याद कर सकते हैं कि सोलह इंटरल्यूकिन वन इंटरल्यूकिन सिक्स, ये इसको याद करेगा। या फिर कौन सा होगा, ट्रांसफॉर्मिंग ग्रोथ फैक्टर बीटा होगा, ट्रांसफॉर्मिंग ग्रोथ फैक्टर बीटा होगा। ये समझ आ गया है। अब आगे देखें, अगर टी रेगुलेटरी सेल्स हो, अगर टी रेगुलेटरी, फिर सेकंड सिग्नल क्या होगा, फिर सेकंड सिग्नल होगा बीटा टू। क्या होगा, बीटा टू। ऐसा क्या मतलब है बीटा टू का? बीटा टू का मतलब है कि पहला सिग्नल होगा ट्रांसफॉर्मिंग ग्रोथ फैक्टर बीटा और टू इंटरल्यूकिन टू, इंटरल्यूकिन टू। तो ये इसके याद करने का तरीका है कि अगर second signal transforming growth factor beta और इंटरल्यूकिन टू हो तो फिर आपका हेल्पर सेल कौन सा बनेगा, टी रेगुलेटरी सेल बनेगा। कौन सा बनेगा, टी रेगुलेटरी सेल, यानी फिर वही बात कि बीटा टू बनेगा। समझ आ गया है? इसको एक बार फिर मैं रिपीट कर दूं, रिपीट कर दूं इसको एक बार फिर मैं शुरू से मैं रिपीट कर देता हूं इसको।
अब तो मेरी स्पीड तेज नहीं है ना, अब ठीक है ना, अब स्पीड अब भी तेज है, तेज है, तेज है। चले मैं मजीद स्लो करता हूँ। चलें जी, ये
बीटा या
आवा, आवाज ना करें क्योंकि एक मिनट इसमें फिर शोर आता है ना, स्क्रीन रिकॉर्डिंग हो रही है। चलें जी, ये आपका क्या था, कोई मैक्रोफेज पड़ा हुआ था, ठीक है। मैक्रोफेज ने एमएचसी क्लास टू शो कराई, तो कौन सा सेलेक्टिव होगा, सी डी फोर। ये किसके जरिए दे रहा था एमएचसी क्लास को, पहले तो टीसीआर के जरिए, और फिर क्या भेज रहा था, सी डी फोर, जो कि इसको चेक करता था कि आया कि आपने जो आपके पास एंटीजन है उसको प्रोसेस भी किया है कि नहीं किया। फिर एक सेकंड सिग्नल, अगर यहां से सेकंड सिग्नल आता है आपका इंटरल्यूकिन ट्वेल्व या फिर आपका गामा पहलवान आता है, इंटरफेरॉन गैमा या गामा करें इसको, हाँ, तो आपका फिर सेल कौन, सी डी फोर कौन सा सेल बन जाएगा, टी हेल्पर सेल वन बन जाएगा। अगर आपका यही सेकंड सिग्नल इंटरल्यूकिन ट्वेल्व है फिर भी क्या बन जाएगा, टी हेल्पर सेल वन। और अगर आपका सेकंड सिग्नल ट्वेंटी फोर बाई सेवन है तो ट्वेंटी फोर बाई सेवन कौन सी शॉप खुली होती है, टी हेल्पर सेल टू वाली शॉप खुली होती है। तो टी इंटरल्यूकिन टू, इंटरल्यूकिन फोर और इंटरल्यूकिन, सॉरी इंटरल्यूकिन नहीं बल्कि बी सेवन होगी। और इसी तरह अगर आपका सेकंड सिग्नल जो है ना वो इंटर, अब सत्रह की बारी है ना, तो सत्रह की मतलब इंटरल्यूकिन सिक्स और इंटरल्यूकिन सेवन होना चाहिए था ना, सॉरी इंटरल्यूकिन वन और इंटरल्यूकिन सेवन होना चाहिए ना ताकि सत्रह बन जाए, लेकिन सिक्सटीन होता है। इंटरल्यूकिन वन या इंटरल्यूकिन सेवन हो और साथ में कौन सा था, ट्रांसफॉर्मिंग ग्रोथ फैक्टर बीटा, तो फिर आपका ये सी डी फोर क्या बन जाएगा, टी हेल्पर सेल सेवनटीन बन जाएगा। और अगर यही सेकंड सिग्नल आपका क्या होता है, बीटा टू होता है, बीटा टू तो याद करना ये फार्मूला है, यानी ट्रांसफॉर्मिंग ग्रोथ फैक्टर बीटा या फिर इंटरल्यूकिन टू, तो आपका क्या बन जाएगा, ये टी रेगुलेटरी सेल बन जाएगा। समझ आ गया है? अब हमने कितने सेल्स पढ़ रहे हैं, एक हमारे पास साइटोटॉक्सिक सी डी एट हो गया, एक टी हेल्पर सेल वन हो गया, एक टी हेल्पर सेल टू हो गया, एक टी हेल्पर सेल सेवनटीन हो गया और एक टी रेगुलेटरी सेल, पांच हो गए ना। अब हम पढ़ेंगे कि ये पांचों एक्टिव कैसे होते हैं, ठीक है, और एक्टिव होके पांचों अलग अलग से काम कैसे करते हैं, ठीक है। अब हमने पढ़ लिया कि ये बने कैसे, इसकी एम्ब्रियो हमने देखी है, मैच्योर कैसे हुए हैं, मैच्योर हो गए हैं, अब हमारी बॉडी में है, कोई एंटीजन आती है तो ये कैसे एक्टिव होते हैं और फंक्शन कैसे करते हैं, ठीक है। ये बेसिकली आपके दो होते हैं ना, हम हमने शुरू शुरू में क्या देखा था, ये देखें, मैंने कहा था major functions of B and T cells, मैंने कहा इसको बाद में पढ़ेंगे, अभी हम सिर्फ किसको देख रहे हैं, T cells को, कि T cells के पहले बने कैसे हैं, उनकी differentiation कैसे हुई है, फिर ये एक्टिव कैसे होंगे, फिर ये फंक्शन कैसे करेंगे। टी सेल खत्म करने के बाद फिर हम बी सेल पढ़ेंगे कि बी सेल बने कैसे हैं, एक्टिव कैसे होंगे और इनका फंक्शन कैसे होगा। यहां तक समझ आ गया है, पक्की बात है। चलें ये लेक्चर यहीं खत्म करते हैं, फिर दूसरा लेक्चर स्टार्ट करते हैं। मैं जरा इसकी वो कर लूँ, है सेव कर लूँ इसको।